नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से Todez News पर। हम लेकर आए हैं आपके लिए दिल्ली की 20 बड़ी खबरें। CIF raising day, पाक पर गरजे पीएम, कहा युद्ध लड़ने की ताकत नहीं, आए दिन घुसपैठ करते हैं। महिला क्रिकेट, दिल्ली और बंगाल के बीच होगी खिताबी भिड़ंत। जीटी पर गड्ढों ने रोकी वाहनों की रफ्तार। 4 आढ़तियों के यहां दिल्ली से आई टीम का छापा, नकली ब्रांड के चावल बरामद। पक्के पीएम आवास छोड़ कच्चे घर में रह रहे हैं लोग। होली के बाद सरकारी बसों से प्रदेश रवाना होंगे यात्री, अग्रिम बुकिंग की शुरुआत जल्द। दौड़ी सपनों की मेट्रो, दिल्ली गुरुग्राम फरीदाबाद बहादुरगढ़ का आसान हुआ सफर। जिम के अंदर और बाहर ताबड़तोड़ फायरिंग में बच्चे की दर्दनाक मौत। ग्रेटर नोएडा में बोले पीएम, हर बेईमान को मोदी से कष्ट, अब एयर स्ट्राइक का मांग रहे सबूत। ग्रेटर नोएडा रैली में पीएम के निशाने पर कहे राहुल, अखिलेश व मायावती। 5 लाख मेट्रो यात्रियों के लिए खुशखबरी, शुरू हुआ नोएडा से सीधे द्वारका का सफर। रोडबीट को लाखों का फटका, यात्रियों का सफर बीच में अटका। 4 साल बाद दिल्ली रोड पर मेन सीवरेज लाइन की सफाई शुरू। नवादा बस डिपो से दिल्ली के लिए वॉल्वो बस सेवा शुरू, हरी झंडी दिखाकर किया गया रवाना। राजनीति के पिच पर बैटिंग को तैयार गौतम गंभीर, बीजेपी के टिकट पर दिल्ली से लड़ेंगे चुनाव। सीआईएसएफ का स्थापना दिवस कार्यक्रम, पीएम मोदी बोले सुरक्षा के हर पक्ष में बल का है योगदान। ब्लू लाइन के विस्तार से गाजियाबाद इंदिरापुरम के निवासियों को भी होगा फायदा। गठबंधन नहीं होने पर आपके कई विधायक कांग्रेस के संपर्क में, फिर करना चाहते हैं घर वापसी। 26/11 हमले पर कांग्रेस फैसला लेती तो नासुर न बनता आतंकवाद, ये कहा पीएम मोदी ने। दिल्ली की 20 बड़ी खबरें बस यहीं तक। हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आप हमारे प्रोग्राम्स को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और हमारे ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you.